नमस्कार, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। टीचिंग पामिस्ट्री के अंदर। <clears throat> देखो, बच्चा ना बड़े टिपिकल कोर्सेज ले लेता है ना, जब बड़े टिपिकल कोर्सेज ले लेता है और उसमें वो फिर अपनी लाइफ को थोड़ा सा अलग ही ट्रेंड पर चलना शुरू कर देता है। अब देखो, इन्होंने दो दो जगह पर अपने हाथ आजमा रही हैं ये, ठीक है। ये फॉर्मेशन जो बनी है ये पढ़ाई की है, फैमिली की है। ये देखो, ये ये पढ़ाई की है, पढ़ाई की है, पढ़ाई की है, ठीक है। साथ साथ इसने भाग्य रेखा को टच करा है, ये कमाएंगी भी। यानी ये इस वक्त जब इसने भाग्य रेखा को टच करना शुरू कर दिया ना, तो ये कमाना भी चाह रही है। देखो, ये डायरेक्टली हृदय रेखा को टच करने के अलावा ये भाग्य रेखा को भी टच है, है या नहीं है? ये वाली रेखा, हृदय रेखा का एक टुकड़ा जो परिवार की तरफ है, ये भी टच है। ये रेखाएं शनि की रेखा टच करके सूर्य की तरफ गई है। अब इनके माँ-बाप जो होंगे ना, ये माँ-बाप की रेखाएं, माता-पिता की रेखाएं हैं। यानी कुछ ऐसा संपर्क बनेगा कि ये फीमेल अपने माँ-बाप को नहीं छोड़ पाएंगी। अब इसका मतलब ये था, इसका मतलब ये था, यानी कमाई भी करेंगी, पढ़ाई भी करेंगी। और इसमें ऐसे व्यक्ति क्या सोचते हैं कि मेरा गवर्नमेंट जॉब में भी चीजें निकल जाए, समझ रहे हो? गलती खाते हैं, गलती खाते हैं। अब वहां पर ट्रायंगल्स को पकड़ना पड़ेगा, तरक्की की रेखा को पकड़ना पड़ेगा। अगर वो तरक्की की रेखाएं आपको दिखती हैं, जैसे सपोज आप मुझे बताओ, आप सब मुझे बताओ, एक आइलैंड पहले कुछ करना है आइलैंड और एक ट्रायंगल, ये आपको आईएएस ऑफिसर बना सकता है, ये पेपर क्लियर कर सकता है? नहीं ना। ये नौकरी कर रही है, नौकरी में भी सेटिस्फेक्शन नहीं है, तेईस से चौबीस साल। अब व्यक्ति क्या करता है, ये ट्रायंगल क्यों बना है ये बताओ, ये क्या, ये ट्रायंगल क्यों बना है? अब व्यक्ति का डाइवर्टेड हो रहा है, मैंने पीएचडी करनी है, आप समझते रहना। अब पीएचडी करनी है तो ये सोच के बैठता है कि मैं टॉप क्लास आईआईटी से कर लूं। अब आप मुझे बताओ, ये आईआईटी के साइन है? है, पीएचडी होगी। पूछो क्यों? इस रेखा ने इस रेखा के साथ मिलकर यहां पर एक ट्रायंगल बना रखा है। ये देखो, ये ट्रायंगल बना रखा है।
ये है पहले दो रेखाएं और ट्रायंगल, तो ये 28, ये जगह भी चेंज है। अब ऐसा क्या हो गया 29 पर कि जगह भी चेंज करनी पड़ी। अब इनकी मैरिड लाइफ में दिक्कत आएगी। इनकी शादी पहले हो रही है, 27 28 में हो रही है, 26 से 27 में, और आगे जाकर वो भी लव मैरिज है, उसमें भी दिक्कत आ रही है। तो अब आप नहीं समझ पा रहे थे ना इन चीजों को, क्या आप खुद सोचो, कोई लाइफ में अपॉर्चुनिटीज को कहां देखा जाता है, अपॉर्चुनिटीज को कहां देखा जाता है? माइंड लाइन, ये एनर्जी लेवल होता है ना, ये एनर्जी लेवल यहां देखा जाएगा ना। विदेश से रिलेटेड यहां देखते हैं, एनर्जी कितनी खराब हो रही है देखते हैं, ये देखते हैं ना। घर पर क्या चल रहा है, घर पर क्या चल रहा है, घर पर यहां देखते हैं, घर पर क्या चल रहा है वो यहां देखते हैं। इस रेखा ने इतना, इतनी ज्यादा डिस्टर्बेंस क्यों दे रखी है? ये बीमारी की रेखा है, 23वां साल बड़ा गंदा गया होगा। अब आपको क्या पता कि ये साइन किस चीज का है। एक रेखा को काट दिया गया है ट्रायंगल बनाकर, ये कोई मकान है इनके घर पर जो बेचना चाहते हैं। ये साइन क्या है? ये साइन पर है पिताजी 26 से 27 साल पर रिटायरमेंट और उनकी तबीयत खराब। जब ऐसे ऐसे साइन आएंगे, किसी एक रेखा पर ऐसा साइन आ जाए तो बीमारी की रेखा, बीमारी की रेखा। अब आप खुद बताओ, ऐसे बच्चे, आप लोगों ने तो बस एक चीज पकड़ ली, माइंड लाइन पर यव का निशान बड़ी दिक्कतें देता है, ये कहते रहते हो ना बस आप। ऐसे नहीं सीखा जाता, ऐसा नहीं सीखा जाता। लोग सीख रहे होते हैं, मुझे इंस्ट्रक्शंस देते हैं, सर ऐसा मत बोला करो आप, मुझे इंस्ट्रक्शंस देते हैं। भाई मेरे चैनल पर आते क्यों हो जब मुझे इंस्ट्रक्शंस देनी है? बच्चा माँ बाप के सामने कहे मम्मी पापा आपको तमीज़ नहीं है, आप गलत कह रहे हो, क्या होगा? माँ बाप क्या कहेंगे? परवरिश में कहीं गलती हो गई ना। बार बार उल्टे जवाब दे बच्चा, सीखा है नहीं। बच्चे करते हैं ना, नॉलेज होती नहीं है, मैं करके दिखाता हूं, मैं करके दिखा, आता है नहीं। तो एनीवे, अब ये आपको नहीं समझ आ रहा कि इनकी लाइफ में ये पीछे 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 स्क्वायर बन रहे हैं, ये स्क्वायरों पर दिक्कत आ रही है, ये एक रेखा काली रेखा में से एक रेखा निकल गई है, यहाँ तो हेल्थ प्रॉब्लम आएगी, यहाँ कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड बातें होंगी, यहाँ पर दिक्कतें हैं। ये दिक्कत क्या है, ये प्रॉपर्टी ये क्या है? 43 से 44 साल पे यानी इनके लाइफ में माताजी पिताजी वाली प्रॉपर्टी भी मिलेगी इनको, प्लस इनकी लाइफ में भी ये वाली है, लेकिन इनके ज्वाइंट फैमिली से रिलेटेड दिखते रहेंगी। ये है, इसलिए ये जो लाइन थी पीछे से आकर टच करके अपॉर्चुनिटीज दिला दी थी। अपॉर्चुनिटी किस चीज की? माँ बाप के प्रॉपर्टी को आप लो के बाद में बच्ची को कोई तकलीफ आएगी, जिस तकलीफ शादी की है, ये कैसे पता लगता है? देखो इस रेखा को पकड़ लो, ये रेखा ने इस जगह से एक रिश्ते या एक किसी से बातचीत कर रही थी 19 साल पर, 20 में टूट गई, फिर यहां से एक रेखा शुरू हो चुकी, फिर टूट गई। ओहो, ये देखो, यहीं से समझ लो कि ये, ये चीजें चल रही हैं, यहीं से चल रही। अब मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा ये है कि ये रेखा क्यों घूम गई। ये लव मैरिज है, इस रेखा ने इस रेखा को टच कर दिया और यही रेखा सूर्य रेखा का रोल अदा कर रही है। ये देखो, अब ये सूर्य रेखा टेढ़ी है, यहां है तो आपकी लाइफ यहां से यहां तक स्ट्रगल की रहेगी। अब देख लेना, यही स्ट्रगल है। ये देखो, ये है आइसलैंड, ये 29 में जैसे ही आएंगी आइसलैंड आ जाएगा, दिक्कत आ जाएगी शादी में। ये देख लो, ये एक लाइन कट मार के बैठी हुई है, देख रहे हो आप। ये शादी टूटेगी फिर दूसरी करेंगी, 33 से 34 साल के बीच में यहाँ डिस्टर्बेंस, ये तलाक हो जाएगा, फिर दोबारा शादी के ये उकल। तो ये है, ऐसे समझ में आती है एडवांस palmistry में। तो लॉजिक क्या था, आपने पकड़ा कैसे कि कौन सी रेखा, गुरु की रेखा जो है डायरेक्टली टच होने की कोशिश कर रही है, एक ये और एक ये, इनका संबंध शनि के साथ है, भाग्य रेखा के साथ है, इन्हें मिलेगा, तरक्की की रेखा बनी है, मिलेगा इनको, घर से भी मिलेगा। अब ये रेखा को पकड़ लो, ये रेखाएं क्या कर रही हैं, आगे जाकर आगे जाकर इस रेखा को टच कर रही हैं। इस पर ये जो डाइवर्जन आ गया है, ये लव मैरिज की है। ये लव मैरिज जो है इनकी टिकेगी नहीं, तो इनको शादी 29 साल 3 महीने के बाद करनी चाहिए और 34 से 35 साल तक अपनी शादी को बचा कर रखना चाहिए, चाहे 29 में शादी हो भी जाए तो भी। तो ये अपॉर्चुनिटीज को डिफाइन, एक सूर्य रेखा कोई भी अपॉर्चुनिटीज को डिफाइन करती है। अगर कोई रेखा इस पे पीछे से आती हुई मिलेगा, आपके घर वालों के से रिलेटेड भी मिलेगा और आपके ससुराल से रिलेटेड भी आपके पास प्रॉपर्टी होगी, लेकिन ये दूरी पर है, स्ट्रगल होगी लाइफ में। फिर आपको समझना है कि क्या क्या स्ट्रगल्स है। तो आप देखो बच्चा जो है क्या गलती कर रहा है। मेरा क्वेश्चन, मैंने जो आपसे शुरू करा वो क्या क्वेश्चन है, देखो वो ये है कि क्या मेरे को मेरा आईएएस ऑफिसर बन पाऊंगी क्या? ये आईएएस ऑफिसर की रेखाएं हैं, ये आईएएस ऑफिसर की रेखाएं हैं क्या? किसी भी हालत में आईएएस ऑफिसर की रेखा नहीं है, नहीं है। ये देखो ना, इस जगह पर 25वें साल पर ये आईएएस ऑफिसर की रेखाएं हैं, डिस्टर्बेंस की रेखाएं हैं। ये आप कंप्लीट करो, यहां तक कंप्लीट कर लोगे, फिर ये जगह चेंज करनी पड़ेगी, फिर आपको दिक्कत आएगी, फिर दिक्कत। ये 32 में आपने फिर चेंज करनी, 31 में ट्रैवलिंग की रेखा है। तो ऐसे अगर समझोगे तो तो समझ आएगा। अब देखो इस साल के बाद, इस साल के बाद, इस साल के बाद सेटिस्फेक्शन दोबारा गायब हो गई। विदेश चली जाए, कहीं भी चली जाए, गायब हो जाएगी। ये देखो क्या दिक्कत नहीं आएगी 43 साल पर। ये कट का निशान जो लगा दिया है, नौकरी और पैसों में नुक्स-, नुकसान नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, जाएगा। तो इनको पकड़ा करो तब समझ आएगी, ठीक है। तो आपने, आप देखो पिक्चर की क्वालिटी देखो, ये दे देते हो आप, मुद्दा ये है, ये दे देते हो। सर इससे ज़्यादा हम क्लियर नहीं दे सकते हैं, then what can I say, leave it if you don't give. पहले जो दिए हैं उसी से कर लीजिए। तो मैं क्या करूँगा, मेरे को जब समझ ही नहीं आएगी तो मैं क्या करूँगा। ये वो पाम रीडर नहीं हूँ मैं जो राहु, अ, एक धन रेखा पर कट का निशान है तो यहाँ पर पैसों का नुकसान होगा, एक राहु रेखा है तो ये राहु रेखा जो है वो आपको तंग करेगी। ये तंग किसी भी तरीके से हो सकता है, ऐसे नहीं करते हैं। जब आपको समझ आ गई कि कुछ रेखाएं स्क्वायर बनाकर चल रही हैं, पीछे वाली रेखाएं ये बेनिफिट दिलवाएंगी इनके घर वालों से रिलेटेड चीज़ों पर, ये, ये इंडिकेशंस दे रही हैं, और आपकी लाइफ में आप अपने मैरिड लाइफ को बचा के रखो और जॉइंट फैमिली से रिलेटेड आप अलग हो गए और वो प्रॉब्लम्स को झेलना पड़ेगा आपको। तो ऐसे हाथों में थोड़े से इस तरीके से आपको सीखना चाहिए, ठीक है। बस मुद्दा यह था कि ऐसे बच्चे गलत फील्ड ले लेते हैं। अब इन्होंने टीचिंग लाइन लेकर वैसे ठीक है लेकिन इतना नहीं कमा पाएंगे, नहीं तो बायोटेक्नोलॉजी में आदमी, मैं फिर कह रहा हूं, 2 लाख रुपया महीना भी कमाता है। अगर ये कोई व्यक्ति फार्मास्यूटिकल में चला गया, फूड लाइन में चला गया, एग्रीकल्चर में चला गया, कमाते हैं, डेफिनेटली कमाते हैं, पैकेज भी अच्छा मिलता है, लेकिन टीचिंग लाइन में थोड़ा सा कम मिलता है, ठीक है, क्योंकि वो पीएचडी करते हैं, फिर प्रोफेसर या टीच करना, वहां पर ऐसे हाथों में कोई ना कोई तंग करता हुआ मिलता है, ठीक है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।
नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। आज हम एक फीमेल हाथ का एनालिसिस करेंगे जिनकी उम्र जो है 24 होने वाली है। अब देखेंगे क्या सही और गलत निकल के आता है। क्वेश्चन, गवर्नमेंट जॉब मेरे को मिलेगी या नहीं मिलेगी? आईएएस ऑफिसर बनने का सपना है, क्या वो मैं बन पाऊंगी या नहीं बन पाऊंगी? इसके अलावा जो है पीएचडी करना चाहती हूँ और टीचिंग लाइन में बायोटेक्नोलॉजी ले रखी है, क्या ये मेरे लिए फील्ड अच्छी रहेगी? शादी कब तक होगी? लव मैरिज होगी, अरेंज मैरिज होगी, और पति कैसा रहेगा, मैरिड लाइफ कैसे रहेगी, विदेश जा पाऊंगी या नहीं जा पाऊंगी, और माता पिता की सेहत के बारे में और अपनी सेहत के बारे में जानना चाहती हूँ। हाथ पिक्चर सर जितनी मेरे को मैं पिक्चर दे सकती थी उतने में ही आप कर दीजिए। ये आप गलत करते हो, ये गलत करते हो। एनीवे 54 तक ही देख पा रहा हूँ। आपका लाइफ आगे भी है, आपकी उम्र आगे भी 70 से ऊपर भी दिख रही है, लेकिन बीच की क्या गतिविधियां चल रही हैं वो नहीं समझ आ रहा मुझे पिक्चर की क्वालिटी पर। ठीक है, अच्छा एक चीज़ मैं आप लोगों को समझा दूं। देखो इनके हाथ में देखो ये एक स्क्वायर दिख रहा है बनता हुआ, बनता हुआ दिख रहा है, यहाँ दिक्कत दिख रही है, ये क्या हो रहा है, ये क्या है, ये सब क्या चल रहा है, ये घर, फिर दिक्कत परेशानी, ये क्या है? It means कि ज्वाइंट फैमिली से रिलेटेड भी प्रॉब्लम्स आएंगी। अब ये ज्वाइंट फैमिली से रिलेटेड जो ये देखो ये, ये क्या है, ये चेंज कर लेना, चेंज करना, जगह चेंज कर लिए, तो यहां पर भी बन रहा है साइन। तो ये साइन क्या इंडिकेशंस देते हैं, ये साइन क्या इंडिकेशंस देते हैं? इंडिकेशंस दे रहे हैं कि कुछ प्रॉब्लम्स हैं। अब इसको मैरिड लाइफ में भी देखना है, कहीं मैरिड लाइफ तो डिस्टर्ब नहीं हो रही है। भाई जब जॉइंट फैमिली होती है बहुत सारी परेशानियां आती हैं, अलग होने की सोचता है, तो अलग होना तो ये भी हो सकता है कि इसमें हस्बैंड की इन्वॉल्वमेंट आ रही हो, उसे आप सूर्य पर्वत से देखो आप, ठीक है। एनीवे अब जैसे ये साइन बना है, ये वाला साइन है, ये साइन बना, ये गड़बड़ है। ये साइन का मतलब ये है कि आपके पापा रिटायरमेंट लेना चाह रहे हैं, इसी समय पर कोई तबीयत भी खराब होगी। इन रेखाओं पर जब कोई रेखा चलती है तो तबीयत खराब होती है, यानी यहाँ तो परेशानियां हैं। ये देखो घर चेंज, तो अब यही सारी चीज़ें बतानी होती हैं, यही बतानी होती। पहले 20 साल की रेखा को पकड़ते, ये, ये पूरी उंगली यहां से शुरू होती है 25 से, ये 20 है, 20 से 25 का समय है। अब देखो यहां पे साइन क्या बने, पहले वो देखते हैं। देखो यह है इक्कीसवां साल। अब ये 21 पर ट्रायंगल बने हुए हैं, फिर एक और ट्रायंगल बना हुआ है छोटा सा छुटकू सा, ये भी ट्रायंगल बना है। ये मैंने अवार्ड्स और एक्टिविटीज़ बताई हैं, ये अवार्ड्स और एक्टिविटीज़ बताई हैं 21 22 पर। उसके बाद आपको पता है ये क्या है, ये एक आइलैंड है, इस पर एक यूँ और ये डिस्टरबेंस, ये नौकरी है। 23 24 इनका अच्छा नहीं गया। अब ये जहां नौकरी कर रही होंगी वहां पर दिक्कत आ रही होगी। इसी बीच में आप ये छुटके छुटके चीज़ों से अगर आप तैयारी करना शुरू करना चाहो तो क्या कर पाओगे? क्या वहां पर आप एग्ज़ाम आईएएस ऑफिसर के सपने आप जो देख रहे हो वो दे पाओगे? क्या निकल पाएंगे? निकल पाएंगे? अब देखो एक छुटकू सा, ये जो छुटकू सा साइन है, ये छुटकू सा, ये जो छुटकू, ये 24 साल का है। अब देखो ये देखो यह समझ समझो जी, मुझे यहाँ पर दो चीज़ें बता दीजिए कि क्या मेरी जॉब परमानेंट हो जाएगी इसी जगह पर? हो जाएगी? सर मैं एक पेपर देना चाहती हूँ, क्या वो पेपर मेरा निकल जाएगा? वो पेपर मेरा गेट का होगा? क्या मेरी आ, मेरी पीएचडी हो जाएगी कॉलेज में? अब ये तो साइन तो बने हुए हैं, जॉब के भी हैं, पीएचडी के भी हैं, सेटिस्फेक्शन ज़ीरो है, है या नहीं है? ये साइन क्या कहते हैं? ये चेंजिंग है, पता है ये चेंजिंग है, ये ये जगह चेंज है 26 से 27 साल के बीच में। ये कैसे पता लग रहा है मुझे कि आपके फादर या कोई चीज़ बेचना चाह रहे हैं? ये एक प्रॉपर्टी का निशान था, ये प्रॉपर्टी का निशान था 24 पर, ये ट्रायंगल बनाया हुआ था, उस पर राहु चला हुआ है। मैंने यही कहा था ना आपसे कि प्रॉपर्टी बेचना चाह रहे हैं और थोड़े से आ, आ रहे होंगे आ, कि बेचने के लिए, लेकिन बात नहीं बन रही। लेकिन हाँ, मुझे चांसेस यहाँ दिख रहे हैं, कम दाम पर जाएगी प्रॉपर्टी। ये देखो, ये प्रॉपर्टी का निशान होता है, ये प्रॉपर्टी का निशान होता है। तो आप लोग जो बेच कर जाओगे वो 26 से 27 में, यानी इससे पहले पहले आपकी वो प्रॉपर्टी बिक जाएगी। ठीक, ये चीज समझ आ गई।
पहली बात। अब इसके बीच में आपने क्या समझना था? एक तो समझना था कि क्या मेरा गेट का एग्जाम बहुत कम चांसेस दिख रहे हैं मुझे, पहली बात। दूसरा, 25 पर अगर जॉब चेंज करनी हो तो कर सकते हो, सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा। 25 पर, ये है 25वां साल, ये जो रेखा देख रहे हो ना, ये एक्चुअल में ऐसे साइन बनाया, इसके ऊपर ट्रायंगल बनाया, ये पीएचडी हो गई, पीएचडी कर रही हैं आप। यहां पर ये साइन का मतलब होता है कोई साथ साथ बीमार भी पड़ेगा। ये देखो, ये देखो, ये साइन, ये पूरा पूरा का पूरा समय जो है, ये देखो ये कैसे जा रहा है, ये देखो है, इसमें डिस्टर्बेंस आ रही है। मुझे इतनी दिक्कतें क्यों आ रही हैं सर? ये इनके कारण आ रही है। एक लाइन ऐसे बना दी गई होती भगवान ने बिना डिस्टर्बेंस के साथ तो आपको दिक्कत नहीं आती, भगवान ने बनाई ऐसे रखी है। तो इस जगह पर आप अब अगर कोई चीज चेंज करना चाहो, यहां पर सॉरी इस जगह पर, तो आप कर सकते हो। जॉब चेंज करना चाहो कर सकते हो, ठीक है। अब आपकी पीएचडी कब कंप्लीट होनी चाहिए? मेरे को जो साइन दिख रहा है, मुझे साइन ये वाला साइन दिख रहा है, और यहां से तो आपको जगह भी चेंज करनी पड़ेगी। ये देखो, ये है साइन मेन, कितना बड़ा ट्रायंगल है ये ट्रायंगल, पहले ट्रायंगल बनाया, दो रेखाएं हैं, ये उनतीसवां साल है आपका। यहां से आपका साइन ऐसे करके तरक्की विद डिस्टरबेंस, ये देखो ये क्या है, ट्रायंगल, पहले दो रेखाएं, ट्रायंगल उनतीस में, और फिर एक रेखा को यूं करके डॉट लगा दिया गया, ये साइन बना हुआ है। यानी मुझे ऐसा लग रहा है कि 28 और 29 के बीच में ही आपकी पीएचडी कंप्लीट होगी और आपको इंटर्नशिप के थ्रू उसी कॉलेज में ही आपको, ऐसा मुझे प्रतीत हो रहा है कि आपको वहां पर लगा दिया जाएगा, आपको सैलरी भी मिल जाएगी उनतीस से 30 साल के बीच में। ये चीज समझ। अब ये ये जो साइन बना हुआ है, ये क्यों दो रेखा क्यों बनी है इस जगह पर, ये दो रेखा क्यों बनी? इससे पहले अगर आपकी शादी होती है तो टूट जाएगी, इससे पहले होगी तो वो दिक्कतें देगी, यानी आपको आनी थी दिक्कतें, इसलिए ये डाल रखा था। तो आपने शादी उनतीस साल तीन महीने पर करनी है, ठीक है, उनतीस साल तीन महीने पर करनी है। ये साइन का मतलब होता है सैलरी बढ़कर, लेकिन फिर इस जगह पर दिक्कत आनी है।
फिर आना जाना, अब देखो ये साइन जो होता है ट्रैवलिंग के होते हैं। अब एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जो भी जॉब मिलेगी ना वो थोड़ी दूर मिलेगी, घर से ऑफिस वगैरह दूर होगा। आपने कब छोड़नी है? आपने ये देखो, ये तो साइन है ना, आना जाना। अब ये आना जाने का क्या मतलब बनता है? अरे आपकी शादी में दिक्कत आए तो आप मायके में मत आके बैठ जाना। इस जगह पर आप जॉब चेंज करोगे, बत्तीस पर आप जॉब चेंज करोगे, ठीक है। अब दो रेखा आ गई, ये क्या करवाएगी? तैतीस से दिक्कतें आएगी। कुछ नहीं होता, आने दो, आने दो, आने दो, आने दो। आपने पैंतीस पर करनी है, इस जगह पर चेंज करनी है। इस जगह पर मुझे लग रहा है घर भी शायद कोई घर पैंतीस से छत्तीस साल के बीच में घर भी चेंज होगा, ठीक है। पैंतीस छत्तीस ये डिस्टर्बेंस का टाइम पीरियड है, ठीक है। अब ये जो समय है, ये देखो, ये समय, ये यहां से तो आपका दो बारी माइंड करेगा कि सेटिस्फेक्शन अब खत्म है, सैंतीस साल से सेटिस्फेक्शन खत्म है, सैंतीस पर चेंज करोगे। मैंने कहा अड़तीस पर चेंज करना, एक्चुअल में यहां ना चेंज करके इस जगह पर चेंज कीजिएगा, ठीक है। ये जो समय आ रहा है ये कहता है चेंजिंग, चेंजिंग कह रहा है, ये चेंजिंग कह रहा है। तो मैंने कहा अड़तीस पर चेंज करना, उनतालीस में थोड़ी सी बढ़कर मिलेगी, लेकिन यहां जॉब में कोई आपका सीनियर तंग करेगा। मैं फिर बता रहा हूं, ये देखो ये साइन ऐसे करके ऐसे आया, तो थोड़ा सा बचाव करना है। यहां से तो आपने अपनी नई जॉब पकड़नी है चालीस पर, ठीक है। अभी ये मैं माइंड लाइन से ऊपर देख रहा था, ठीक है। देखो अब मैं देखूंगा माइंड लाइन और लाइफ लाइन के बीच में क्या यही एक्टिविटीज हो रही हैं, ये सेम एक्टिविटीज हो रही हैं, वो पकड़ता हूं। देखो कैसे, देखो ध्यान से समझना, ये है लाइफ लाइन के नीचे का पोर्शन। मैंने सबसे पहले कहा था पिताजी जो हैं कोई रिटायरमेंट लेना चाहते हैं या कुछ, यहाँ उनकी तबीयत भी खराब होगी, यही कहा था ना। ये मैंने बीमारी की रेखा बताई थी, बताई थी उनतीस में भी कोई बीमार पड़ेगा। अब ये जो यहां से जो बीमार पड़ा, समझते रहना, उनतीस, आप समझते रहो, आपने पहले शादी करी, उसमें दिक्कतें आई, उनतीस में आपने क्या करा, घर आ गए। ये देखो, ये जो साइन बनाया हुआ है ये घर का साइन है, घर का साइन है। तो ये क्या कर रहे हो, यहां से घर पर आ गए हो, तो परेशान हो गए, आपकी मैरिड लाइफ दिक्कत आ गई ना। ये देखो, ये आइसलैंड है या नहीं, ये क्या है, इकतीस से बत्तीस साल के बीच में फिर जगह चेंज है। यहां पर बीमारी की रेखा भी है। ये देखो, इस समय पर देखो, ये क्या है, पैंतीस पर, चौंतीस से पैंतीस साल के बीच में फिर जगह चेंज है। यहां तक अपनी शादी बचाकर चलनी है, यहां तक, यहां तक बचाकर चलनी है आपने शादी, फिर जगह चेंज है, फिर जगह चेंज है। तो मैंने आपको क्या कहा था कि ये साइन क्या इंडिकेट कर रहे हैं, ये साइन इंडिकेट कर रहे हैं घर के जॉइंट फैमिली के जो झगड़े होते हैं उसको कर रहे हैं, ये उनको कर रहे हैं। देख रहे हो परेशानी तिरतालीस और चौवालीस पर, तिरतालीस से चौवालीस साल के बीच में है ये वाली रेखा। ये देखो, इसी समय पर तिरतालीस से चौवालीस पर कितनी दिक्कत आ रही होगी, ऊपर मैं दिखाता हूं। ये देखो, ये देखो, ये है तिरतालीस साल, ये है बयालीस साल। ये डॉक्यूमेंटेशन इकतालीस पर डॉक्यूमेंटेशन कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड, और चालीस पर आपने जगह चेंज करी है, चालीस से इकतालीस साल के बीच में, चालीस से इकतालीस साल के बीच में जगह चेंज करी है। ये देखो, तो ये कोई ना कोई आपकी जॉइंट फैमिली से रिलेटेड कोई परेशानियां जरूर दिख रही हैं। ठीक है, ये लाइफलाइन के नीचे की एक्टिविटी और जॉब से रिलेटेड चीजें। तो एनर्जी लेवल तो आपका क्या कह रहा है, पॉजिटिव रहने के लिए कह रहा है। क्यों? क्योंकि ये रेखाएं आपकी, ये रेखाएं आपकी इस जगह पर टच है, सूर्य की अपॉर्चुनिटी पर टच है। अब आपको जब मैं सूर्य पर्वत पे जाऊंगा ना, तो ये रेखा को पकड़ूंगा, इस रेखा को, इस रेखा को पकड़ूंगा। इस रेखा ने एक्चुअल में इस रेखा को पकड़ रखा है। उन्नीस में पकड़ा था आपने, कोई किसी को पसंद करती थी या कोई थोड़ा बहुत होगा जान पहचान वाला व्यक्ति, इस पर कट का निशान बीस पर। उसके बाद देखो ये साइन फिर बनने शुरू हो गए।
बनने शुरू हो गए। ये क्यों आगे आ गया इस जगह पर, ये क्यों आ रहा है, ऐसे क्यों आ रहा है सर? यानी आप लव मैरिज की तरफ जाओगे, लव मैरिज की तरफ जाओगे। अब अगर यहां पर अगर इस जगह पर जाते हो तो आपको क्या देखना है, ये दोनों जगह पर एक निशान है, ये, ये रहा कट का निशान। देखो 24 में भी इस वक्त भी, अगर इससे पहले भी 23-24 के बीच में अगर बातचीत कर रहे होगे वो भी खत्म है। यहीं से ये रेखा ऐसे गई है। अब ये क्या है, लव मैरिज की तरफ है। मैंने लिखा कि 26 से 27 साल के बीच में आपकी शादी, और जो शादी होगी दिखते आ जाएंगी। अब वो पूछो कैसे, ये देखो, ये है सूर्य आपका टोटली डिस्टर्ब चल रहा है, टोटली। ये देखो, देख रहे हो आप डिस्टरबेंस यहां से पकड़ते हैं। ये है मेन आपको परेशानी, मेन परेशानी। 33 और 34 साल डिस्टरबेंस के जाएंगे। ये 33 साल है, ये 34 साल है। तो मैंने इस वाले साइन को पकड़कर कह दिया कि 35 साल, 34 और 35 साल पर यहां तक अपनी जॉब को बचाकर अपने अपनी शादी को बचाकर चलना है, और उसके बाद फिर आपका दूसरी शादी के योग दिखाई दे रहे हैं। देखो इसी के बाद ये रेखाओं को टर्न करके ट्रायंगल्स बना दिया गया। वो भी आप थोड़ा सा लव की तरफ ही जाओगे, या वो व्यक्ति को पहले आजमाओगे, वो कोई जान पहचान वाला होगा या कोई आपके साथ काम करने वाला व्यक्ति होगा, कुलीग होगा, उसी से आप करोगे। तो मेरे हिसाब से 35 साल आपकी शादी को बचाकर चलने चाहिए आपको, ठीक है। और 29 साल कुछ महीने के बाद, 3 महीने का है, वहाँ पर ही शादी होनी चाहिए, इससे पहले नहीं होनी चाहिए शादी, ठीक है, इससे पहले शादी नहीं होनी चाहिए। ये साल निकाल दीजिए, बस इतना याद रख लीजिएगा, ये साल निकाल दीजिएगा, ये जो साइन बनाया हुआ है, ठीक है, ये जो साइन बना है इसे निकाल दीजिएगा। ये ऐसे ही नहीं शादी के ये जो रिश्ते बन जाते हैं या कुछ होता है, आगे चांसेस हैं दूसरी शादी के योग के, ऐसे ही नहीं पता लग जाते हैं। एनीवे, ये तो सूर्य पर्वत पर मैं चीज़ें दिखाऊंगा। अभी आपकी लाइफ में मैं आगे चलता हूँ, एक साल है जॉब छुटने का, पहले वो भी दिखा देता हूँ।
ये देख रहे हो आप, ये जो कट का निशान लगा दिया है, आइदर आपकी जॉब छूटेगी या आपके हस्बैंड की छूटेगी। 44 है, मैंने आपको 40, ये 2 है, 43 है, ये 43 है, मैंने कहा 43 पर दिक्कत आएगी, और वो दिक्कत क्या थी, घर चेंज करने की। ये देखो घर चेंज करने की दिक्कत थी, ये देखो घर चेंज हो रहा है ना 43 44 पे। अब ये क्या था, ये ज्वाइंट फैमिली से रिलेटेड कुछ परेशानी है, ये तो आपको झेलनी ही पड़ेगी, झेलनी ही पड़ेगी। इससे बेटर है कि जो लड़का ज्वाइंट फैमिली से रिलेटेड हो उससे थोड़ा सा बचकर आप शादी ना करो वहाँ पर, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये स्क्वायर बने हुए हैं, प्रॉपर्टी तो ज़रूर मिलेगी आपको, ये तो निश्चित है। और देखो पीछे से भी ये चीज़ें आई हैं ना, पीछे से क्या मतलब होता है कि जो माता पिता की प्रॉपर्टी होगी ना वो भी आपको मिलेगी, ये तो मिलेंगी मिलेंगी, समझते रहिए, माता पिता वाली प्रॉपर्टी भी आपको मिलेगी। अब देखो ये साइन कितने गंदे हैं, हैं या नहीं? अब इसमें पता कुछ नहीं लग रहा है, लेकिन ये गंदे साइन होते हैं, यानी आपके माता पिता की जो एज बता रहा हूं, जिसमें मैं 35 साल तक, एक तो मैंने लिख दिया पच्चीस, छब्बीस से 27 साल के बीच में पिताजी से रिलेटेड, और एक 35 के बाद मुझे थोड़ा सा डाउट चल रहा है आपकी मदर से रिलेटेड चीजों पर, लेकिन पिक्चर साफ नहीं है, मैं कुछ नहीं कह सकता, बस इंडिकेशंस दे सकता हूं कि यहां मुझे दिक्कत दिखी थी। ठीक है, ये साइन जो होते हैं जो फैमिली से रिलेटेड, ये चीजें क्यों आपको दिक्कत दे रही हैं, ये क्यों दिक्कत दे रही हैं, ये जो डॉट है, आप अपनी फैमिली को छोड़ोगे नहीं, याद रख लीजिएगा। आपके हस्बैंड जो होंगे वो बाद में कोई जॉब से बिजनेस की ओर आएंगे, विदेश आप लोग ट्राई करोगे, लेकिन वापस इंडिया आना पड़ेगा, ये भी याद रख लीजिएगा। रही बात दोनों के नेचर की, अलग रहेंगे नेचर, आप अपनी फैमिली से ज़्यादा डाइवर्टेड रहेंगी, मायके से रिलेटेड, उसकी वजह से आपको परेशानियां ज़्यादा आएंगी। और अगर आपने शादी पहले करा ली तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी। ठीक है, तो आप जो साइनों को इंपॉर्टेंस, अब देखो एक ये रेखा है, ये रेखाओं पर बीच का एक कट का निशान है, ये गलत साइन है, ये गलत साइन है। तो ये साइन ही इंडिकेशन दे देते हैं कि देखो ये देखो पहले ये था घर चेंज करा, उसके बाद से यहां पर फिर चेंजिंग आ गई इस जगह पर 40 में फिर चेंजिंग। इसके बीच बीच में हो सकता है कि जो मुझे आपके मम्मी से रिलेटेड है शायद इसके पहले पहले 40 से पहले पहले वो भी ना रहे, क्योंकि ये साइन है, इसलिए मुझे इंडिकेशन दिख रहा है ये बीमारी का, बीमारी का इंडिकेशन दिख रहा है, पर श्योर नहीं हूं मैं यहां पर, पर है। इसको मैंने ग्राफ पे बनाया है, वो मैं दिखा देता हूं। ये देखो, यहां से हमने शुरू करा इनका, <clears throat> मैंने शुरू करा था इनका नौ साल से। मैंने कहा नौ साल पर कोई बीमार पड़ा होगा, ठीक है, पहली बात। सात से आठ साल के बीच में मैंने कहा कि कोई जगह चेंज करी होगी या आना जाना करा होगा। पंद्रह से सोलह साल के बीच में मैंने कहा फिर यहाँ पर ट्रैवलिंग हो रही थी, आना जाना आना जाना होगा, ठीक है। उन्नीस में आपको स्टडी में, कॉलेज में और घर की वजह से दिक्कत आई होगी, ठीक है। इसके बाद ये मैंने कहा था आपको कि ये स्क्वायर जो बने हुए हैं ये क्या है, कॉलेज में थोड़ी सी अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह को, कोई एक्टिविटीज़ होती हैं या कोई अवार्ड्स होता है, ये उसकी तरफ होता है, ठीक है। ये जो साइन बना हुआ है तेईस से, ये छोटे से, इस पर आप कोई ट्राई करना चाहते हो, आईएएस ऑफिसर, गवर्नमेंट जॉब या समथिंग। इसके बाद से ये जो साइन है ये जॉब से रिलेटेड है, इसमें टेंशन्स है। ये जो छोटा सा ट्रायंगल बनाया हुआ है ये फिर ट्राई कर रहे हो, ये जो एक रेखा पर काट के दो रेखा बनाए रखी है ये प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी बे, बेचना चाहते हो इसलिए ये ट्रायंगल बनाया है। और आप इसे अगर ये कहो कि मेरी जॉब परमानेंट हो जाए तो बहुत कम चांसेस दिख रहे हैं, लेकिन फिर भी मैंने लिखा है कि थोड़ा सा वर्क हार्ड करना पड़ेगा आपको। यहाँ पर अपने जॉब चेंज करना चाहो कर सकते हो। ये जो ट्रायंगल विद डिस्टर्बेंस बना रखा है ये कोई गवर्नमेंट जॉब का नहीं है, ये कोई आईएएस ऑफिसर का नहीं है, ये आपकी पीएचडी से रिलेटेड है। पीएचडी करना पड़ेगा। 26 से 27 साल के बीच में आपने जगह चेंज करनी है। वो कारण क्या था, ये आपने आपका मकान जो है ये 24 वाला, ये देखो 24 पर ये चीज़ों पर ट्रायंगल बना रखा है, ये यहाँ से ये बीमारी है, आपके घर वाले जो हैं वो बीमार रहेंगे, आप बीमार रहोगे। आप बीमार कैसे थी यहाँ पर, ये देखो 23 साल पर मैंने ये एक साइन लग, लगा रखा है, ये घर की है परेशानी, ठीक है। अब ये पिताजी हैं, रिटायरमेंट लेना चाह रहे हैं तो इन्हें कोई दिक्कत आएगी, ठीक है, क्योंकि यहां पर आइसलैंड है। ये क्या है 25वां साल कि आप कुछ करना है, जॉब करनी है, उसमें परेशानी है, तो अभी तो पीस ऑफ माइंड नहीं है, आपने अपनी थोड़ी सी डिस्टर्बेंस रहेगी, लेकिन आप सैलरी थोड़ा बहुत कमा कर आप क्या करोगे, साथ साथ अपनी पीएचडी भी कंप्लीट करोगे, जगह चेंज, वो प्रॉपर्टी बिकेगी, जगह चेंज करके एक जगह से दूसरी जगह पर आ जाओ। फिर आपने 28 साल, ये मेरे को लग रहा है 28 और 29 के बीच में, वैसे तो मैंने 28 पर ही कह दिया था कि कोई जगह चेंज है, 28 से 29 में आपने जगह चेंज करनी है और आपने यहाँ पर अपना एक, एक कंप्लीट हो जाएगी आपकी पीएचडी। जिस जगह पर मैंने कहा है कि जगह चेंज हो गई आपकी रहने की या कहीं पर, और आपने क्या करा, इस जगह पर आपकी नौकरी लग गई, उनतीस से तीस साल के बीच में नौकरी लग गई, थोड़ा सा पैसा मिल गया। तीस साल पर फिर डिस्टर्बेंस शुरू हो चुकी है। उनतीस पर ये दो रेखाओं का मतलब होता है कि यहां से आइदर उस इंस्टीट्यूट में या दूसरे में जो भी मिलेगी मिल जाएगी आपको अच्छी जॉब। मतलब ये है, ये होता है ट्रैवलिंग की रेखा है। इकतीस पर, बत्तीस से एक नई जगह पर, तैंतीस पर फिर ट्रैवलिंग की रेखा है, चौंतीस पर डिस्टर्बेंस, पैंतीस पर दूसरी जगह पर, ठीक है, पैंतीस से छत्तीस पर आपका थोड़ा सा पोस्ट बढ़ जाएगी, ठीक है। अब छत्तीस पॉइंट कुछ के बाद आपको तंग आने शुरू हो जाओगे, सैंतीस पर आकर मैंने कहा चेंज करोगे, ये चेंज की रेखा। यहां से आपको पैसे तो मिलेंगे थोड़े से बढ़कर, सेटिस्फेक्शन लेवल, ये विदेश जाने की भी इच्छा जाहिर करोगे, कोई फायदा नहीं है एक कंट्री से दूसरी कंट्री पर ही बस आप आओगे वापस आना पड़ेगा। तो आपने अड़तीस पर चेंज कर लोगे, अड़तीस से उनतालीस में दिक्कत आएगी, यहाँ जॉब बचा कर रखनी है, चालीस से दूसरी जगह पर करोगे, इकतालीस में फिर दिक्कत आपको या आपके हस्बैंड को आएगी, बयालीस से एक दूसरी जगह पर, ठीक है, तैंतालीस साल गलत। अब यहां पर क्या तैंतालीस पर यह दिक्कत बहुत है, तैंतालीस पर नीचे क्या लिखा है, ये जगह चेंज कर ली इसलिए दिक्कत आई, जगह चेंज करी दिक्कत आई। ये आपका हब, अब हस्बैंड यहां बिजनेस करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये प्रॉब्लम्स आपके घर से रिलेटेड है। तो दो, दो बारी चेंजिंग हुई है घर से रिलेटेड, पैंतीस से छत्तीस साल और चालीस साल, ठीक है। ये बीमारी की रेखा है बत्तीस साल की, ठीक। अब फिर मैंने, मैं गया आपकी लाइफ में पैंतालीस, चौवालीस साल, चौवालीस साल पर कट का निशान, इसका मतलब अपनी जॉब बचा के रखो, अपने हस्बैंड के काम में दिक्कत, नुकसान होगा, ठीक है। पैंतालीस साल दूसरी स्टेट में, ठीक है, यहां पर दूसरी स्टेट में। छियालीस साल पर मैंने लिखा है कि छियालीस से सैंतालीस साल पर जगह चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। पचास से इक्यावन साल थोड़ा सा यहां पर आप अपनी लाइफ को थोड़ा सा स्मूथ मानोगे, ठीक है। तिरपन साल पर फिर जगह चेंज करोगे। अब मैं ये साइन दिखा देता हूं पहले। देखो हम यहां पर थे, ये चौवालीस साल था, ये जो कट का निशान है, ये जो कट का निशान है, ये चौवालीस साल था। अब देखो कुछ करना है, है ये देखो, ये है पैंतालीस से छियालीस साल। यहां पर पैंतालीस साल पर मैंने कहा कि आप दूसरी स्टेट में जाना चाहते हो, ये दूसरी स्टेट पैंतालीस, पैंतालीस से छियालीस साल, छियालीस से छियालीस साल पर थोड़ा सा ठीक होगा, ठीक है। सैंतालीस फिर थोड़ी सी दिक्कत आनी शुरू हो रही है, लेकिन ये वाले साइन ने इसे पहचा बचा कर ट्रायंगल बना दिया। राहु तो तंग कर रहा है आपको, राहु तो तंग कर रहा है।
ठीक है। अब आपको इस जगह पर ये जो ये जो जगह यहां से टर्न करवाई है, इस जगह पर आपको दिक्कत आएगी। इस जगह पर ये है चौवन से पचपन साल, तो यहां पर आपको टर्न करना पड़ेगा, यानी चेंजिंग करनी पड़ेगी। मैं इससे आगे नहीं बता पा रहा आपको। आपको ध्यान रखना है, आपको ध्यान रखना है, ये जो मैंने आपको सूर्य पर्वत पर चीजें बताई थी, इनके से रिलेटेड, इनसे रिलेटेड, इनसे रिलेटेड, ये देखो लव लिखा है मैंने, लव मैरिज 26 से 27 मत कीजिएगा। रीजन क्या है, उनतीस पर आइसलैंड है, फिर मेजर दिक्कत 33 से 34 साल पर आएगी। ये है सैंतीस से अड़तीस साल पर दोबारा शादी की, ये भी आपकी लव मैरिज से रिलेटेड है, यानी फिर थोड़ा सा टेस्ट करोगे वो लड़का ठीक है या नहीं है। तो मेरे हिसाब से उनतीस साल तीन महीने के बाद शादी कीजिएगा, फिर भी चौंतीस साल तक शादी को बचा के चलना है, ठीक है। दिक्कतें जॉइंट फैमिली से रिलेटेड आएगी, मायके पे आके बैठना नहीं, आपने मम्मी पापा का अपना पूरा ध्यान रखना है, जिसमें आपको ध्यान का मतलब है उनकी टेंशन्स रहेंगी। पति आपको अगर कहूँ थोड़े से डोमिनेट नेचर के होंगे या थोड़ा सा आपकी तरफ ध्यान नहीं देंगे, आपके घर वालों की तरफ नहीं देंगे, तो वो जॉइंट फैमिली वाली आप शादी मत करना, बस इतना ही कहना चाह रहा हूँ। पर एक बात बताऊं, मैं भी बहुत ज़्यादा अटक जाता हूं जब ऐसे हाथ होते हैं ना जिसमें पिक्चर की क्लैरिटी नहीं आती है, तो मैं भी अटक जाता हूं। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग हिम्मत मत हारा करो। आप क्या करते हो, पाँच छः बारी जो है फोटो बस दे करना, आप लोग कहते हो कि ओके जी अब हम नहीं दे पा रहे। मैंने इनसे रात की भी पिक्चर मांगी थी, शायद मुझे कुछ दिख जाता उसमें, रात में भी हाथ खड़े कर दिए, सर नहीं दे पा रहे, गलत है, ठीक है। कौन सा उपाय करना है, देखो एक तो सूर्य का उपाय करना है, एक राहु का उपाय करना है। राहु और सूर्य दोनों ही आपके डिस्टर्ब हो रहे हैं, ठीक है। और यही फील्ड रखना, टीचिंग लाइन नहीं रखना, क्योंकि देखो बायोटेक्नोलॉजी में आइदर आपको फार्मास्यूटिकल में जाना चाहिए था, एग्रीकल्चर में फूड में जाना चाहिए था, या एनिमल से रिलेटेड, लेकिन आपने टीचिंग सोची है ना, ये थोड़ी सी सैलरी को कम कर सकती है। आइदर बायोटेक्नोलॉजी जो भी करता है उसका पैकेज जो होता है मैक्सिमम बता रहा हूं दो लाख रुपया महीना भी होता है। मैं जानता हूं लोगों को जिन्होंने कर रखा है, ठीक है, लैब टेक, टेक्नीशियन भी बनते हैं, आगे अच्छा भी होता है, लेकिन ये फील्ड थोड़ी सी टिपिकल फील्ड होती है, मेहनत ज़्यादा होती है, इसमें बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। जिस जगह पर आप हो वहां से हटकर अगर आप दिल्ली की तरफ आओगे तो कुछ नहीं आपको मिलेगा। मैं फिर बताता हूं, कर्नाटका, बेंगलोर, ठीक है, इन इन साइडों में आपको ज़्यादा आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेगी इस लाइन पर, इतना कह सकता हूं। लेकिन आपने टीचिंग लाइन चुनी है तो टीचिंग लाइन पर इतनी नहीं है, लेकिन तरक्की करोगे, आपका सीनियर आपको कुछ परेशान करेगा, हर दो तीन साल के बाद जो है आप कुछ ना कुछ चेंज करते हुए मिलोगे अपनी जॉब को। तो ये है आपके हाथ का विश्लेषण। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।